आज का ये वीडियो दो तरह के स्टूडेंट्स के लिए है, जिन्हें इंग्लिश आती है उनके लिए भी और जिन्हें इंग्लिश नहीं आती है उनके लिए भी। अब गाइस देखिए, जिन्हें इंग्लिश आती है वो तो अच्छे से इंग्लिश बोल लेते हैं, लेकिन कई बार हमारे सामने ऐसे सेंटेंसेस आ जाते हैं जिन्हें हम ट्रांसलेट ही नहीं कर पाते हैं, क्योंकि उन सेंटेंसेस को हम टेंस सीख कर भी नहीं बना सकते हैं। उसके लिए हमें सीखने होते हैं कुछ स्पेशल स्ट्रक्चर्स। तो मान लीजिए अगर आप बहुत अच्छी इंग्लिश बोल रहे हैं, लेकिन अगर कुछ अलग से सेंटेंसेस आ जाते हैं, जैसे कि मेरा उससे कोई लेना देना नहीं है या फिर वो मेरा नाम मात्र का दोस्त है, तो जब कुछ इस तरह के सेंटेंसेस आते हैं तो उसके लिए हमें कुछ अलग से स्ट्रक्चर्स को सीखना होता है। तो अगर आप ये सीख लेते हैं तो चाहे आप कितनी भी अच्छी इंग्लिश बोल रहे हैं, आप इनको भी यूज़ कर सकते हैं। अगर हम बात करें जिन्हें कुछ नहीं आता है, सो गाइस आप भी इन स्ट्रक्चर्स को सीख सकते हैं, मेरे साथ practice कर सकते हैं और आप इनको बोलने की शुरुआत कर सकते हैं। तो चलिए गाइस आज हम कुछ अलग और डिफरेंट स्ट्रक्चर सीखने वाले हैं। वीडियो को स्टार्ट करते हैं। गाइस हमारा फर्स्ट जो स्ट्रक्चर है वो दिया हुआ है दिलवा दो। हम डे टू डे लाइफ में ऐसे सेंटेंसेस बोलते हैं हमारे पेरेंट्स से, हमारे दोस्तों से या फिर किसी से भी, जैसे कि मुझे पेन दिलवा दो, उसे लैपटॉप दिलवा दो, रोहन को एक पेन दिलवा दो या फिर मुझे एक मोबाइल दिलवा दो। तो जब भी आप किसी से बोल रहे हैं दिलवा दो, उसके लिए आपको ये सिंपल से स्ट्रक्चर को यूज़ करना है, जिसमें आप सबसे पहले लगाएंगे सब्जेक्ट एंड फिर आपको लगाना है ऑब्जेक्टिव केस। अब ऑब्जेक्टिव केस क्या होता है गाइस देखिए, जब भी हम ऑब्जेक्टिव केस मतलब ओसी की बात करेंगे तो वहां पर आपको लगाना है मी, यू, हिम, हर और देम। और अगर किसी का नाम आ रहा है तो आपको वो यूज़ करना है। मतलब ये जो यहाँ पर ओसी दिया हुआ है, आपको गेट के बाद में ये सारे ऑब्जेक्ट्स आपको यूज़ करने हैं। जैसे मैंने कहा मुझे पेन दिलवा दो, तो हमारा सेंटेंस होगा गेट मी अ पेन, या फिर मुझे कार दिलवा दो, गेट मी अ कार। अगर आप बात कर रहे हैं किसी बॉय की तो आप बोलेंगे गेट हिम अ कार, उससे पेन दिलवा दो, गेट हर अ पेन। उन्हें मोबाइल दिलवा दो। अब हमने बोला उन्हें, तो गाइस हमें सुन-, अ, जो सेंटेंस की शुरुआत है वो गेट से करनी है, फिर हम बोलेंगे गेट देम अ मोबाइल, मतलब उन्हें एक मोबाइल दिलवा दो। तो हमारा सेंटेंस बनेगा गेट देम अ मोबाइल, मतलब उन्हें एक मोबाइल दिलवा दो। या फिर अगर आपको बोलना हो कि उसे पैसे दिलवा दो, तो हमारा सेंटेंस होगा गेट हिम मनी, उसे एक लैपटॉप दिलवा दो, get him a laptop. Clear? तो जब भी आपको बोलना हो दिलवा दो, आप वहां पर गेट का यूज करेंगे और उसके बाद में आपको ऑब्जेक्टिव केस का यूज करना है। गाइस हमारा नेक्स्ट स्ट्रक्चर दिया हुआ है सो कॉल्ड। अब इसका हिंदी आइडेंटिफिकेशन अगर हम देखें तो हिंदी आइडेंटिफिकेशन होता है नाम मात्र का। डे टू डे लाइफ में हम ऐसे सेंटेंसेस भी बनाते हैं कि यार वह तो नाम मात्र का मेरा दोस्त है, या तो वह एक नाम मात्र का टीचर है, या फिर वह पेन नाम मात्र का है। तो जब आप ऐसे सेंटेंसेस बनाते हैं उसके लिए आपको सो कॉल्ड का यूज़ करना होता है।
देखते हैं इसे सेंटेंस में कैसे यूज करेंगे। मान लीजिए मैंने कहा कि वह मेरी नाम मात्र की दोस्त है, तो आप इसे इंग्लिश में बनाएंगे she is my so called friend, she is my so called friend. या फिर हम बोल सकते हैं कि वह तो मेरा नाम मात्र का दोस्त है, तो he is my so called friend, he is my so called friend. यह बुक नाम मात्र की है, मतलब इसमें कुछ अच्छा नहीं है या फिर कुछ भी पढ़ने लायक नहीं है। तो आप जब बोलना चाह रहे हो कि यह बुक तो नाम मात्र की है, तो आप इसे इंग्लिश में बनाएंगे this is so called book, this is so called book. तो जब भी आपको बोलना हो किसी वस्तु के लिए या फिर किसी व्यक्ति के लिए कि यह नाम मात्र का है, सो गाइज आप वहां पर यूज करेंगे सो कॉल्ड। बिल्कुल इजी और सिंपल से स्ट्रक्चर्स है, आपको सिर्फ इनको थोड़ा सा लर्न करना है, याद करना है और बोलते जाना है। जहां आपने इनको याद कर लिया तो अगर आपके माइंड में इस तरह का कोई सेंटेंस आता है तो आप उसे ईजिली ट्रांसलेट कर सकते हैं, क्योंकि बहुत ज़्यादा आपको स्ट्रक्चर्स लंबे लंबे याद करने की ज़रूरत नहीं है। चलिए सो गाइस नेक्स्ट हमारा जो स्ट्रक्चर है वो दिया हुआ है this is not the way. Okay, अब इसका मीनिंग होता है यह तरीका नहीं है। आपने ऐसे सेंटेंसेस तो सुने ही होंगे या फिर बोला होगा किसी को कि यह कोई तरीका नहीं है मुझसे बात करने का, या फिर यह कोई तरीका नहीं है इस तरह से बर्ताव करने का। तो जब भी हम ऐसे सेंटेंसेस बनाते हैं जिसमें हम ये बोलते हैं कि यह कोई तरीका नहीं है, सो गाइस उसमें हम लोग यूज़ करते हैं this is not the way. Okay, तो अब आपको मान लीजिए बोलना हो कि यह मुझसे बात करने का कोई तरीका नहीं है, तो आपका सेंटेंस बनेगा this is not the way to talk to me, this is not the way to talk to me. अब आपको यहाँ पर क्या करना है, टू लगा देना है एंड वर्ब लगा देना है। जैसे आपको बोलना हो कि यह बर्ताव करने का कोई तरीका नहीं है, तो आपका सेंटेंस बनेगा this is not the way to behave, this is not the way to behave. या फिर आप बोल सकते हैं कि यह बड़ों से बात करने का कोई तरीका नहीं है, तो आपका सेंटेंस बनेगा this is not the way to talk with elders, मतलब यह बड़ों से बात करने का कोई तरीका नहीं है। सो गाइस आपको ध्यान रखना है कि जब भी हम ऐसे सेंटेंसेस बनाते हैं जिसमें हम ये बोलना चाह रहे हैं कि यह कोई तरीका नहीं है ऐसा करने का या कोई तरीका नहीं है इस काम को करने का, तो हमें वहाँ पर सिंपल सा स्ट्रक्चर यूज़ करना है और वो हमारा स्ट्रक्चर है this is not the way. चलिए गाइस आगे बढ़ते हैं। अब आप देखिए यहाँ पर आपको वाइल दिख रहा है एंड आईएनजी दिख रहा है। अब इसमें आपको कुछ, अ, कंजंक्शंस भी मिल सकते हैं, कुछ प्रपोजिशंस भी मिल सकती हैं, लेकिन कहीं ना कहीं इसको हमने क्या है स्पेशल स्ट्रक्चर्स में रखा हुआ है क्योंकि छोटे हैं, थोड़े से डिफरेंट है इसलिए। अब यहाँ पर वाइल दिया हुआ है एंड वाइल के बाद में आईएनजी। जैसे कि ये भी बहुत सिंपल सा स्ट्रक्चर है। जब भी कोई एक वर्ड दो बार आता है, जैसे यहाँ दिया हुआ है करते करते, तो जब हिंदी वाले सेंटेंसेस में कोई एक वर्ड दो बार रिपीट हो रहा है, जैसे बोलते बोलते, लिखते लिखते, जाते जाते, सोते सोते या फिर पढ़ाई करते करते, तो जब एक वर्ड दो बार रिपीट होता है वहाँ हमें वाइल के साथ में आईएनजी लगाना होता है। मान लीजिए अगर आपको बोलना हो कि पढ़ाई करते करते, तो आपका सेंटेंस बनेगा वाइल स्टडी। अगर आपको बोलना हो लिखते लिखते तो आप बोलेंगे वाइल राइटिंग, पढ़ाते पढ़ाते वाइल टीचिंग। अब आप ये वाले सिंपल से स्ट्रक्चर को किसी भी टेंस में आप यूज कर सकते हैं। जैसे कि पढ़ाते पढ़ाते वह थक गया, तो अब आपका सेंटेंस होगा while teaching he got tired. Okay, while teaching he got tired. हमने जो सेकेंड सेंटेंस लिया वो लिया पास्ट सिंपल का। या फिर आपको बोलना हो कि दौड़ते दौड़ते वह गिर गई, दौड़ते दौड़ते, तो दौड़ते दौड़ते के लिए हम लोग लगाएंगे while running. Okay, so while running she fell down, मतलब दौड़ते दौड़ते वह नीचे गिर गई। तो इसके बाद आने वाला आपका जो सेंटेंस या फिर टेंस आप ले रहे हैं वो कुछ भी हो सकता है। ऐसा नहीं है कि आपको सिर्फ प्रेजेंट में लेना है, प्रेजेंट में लीजिए, पास्ट में लीजिए, जो टेंस चाहे आप ले सकते हैं। गाइस हमारा नेक्स्ट यहाँ पर जो स्ट्रक्चर है वो दिया हुआ है there is no such thing as. आपने हिंदी में ऐसे सेंटेंसेस भी काफ़ी सुने होंगे, जैसे कि भूत नाम की कोई चीज़ नहीं होती या फिर अंधविश्वास नाम की कोई चीज़ नहीं होती। तो जब भी हमें ऐसे सेंटेंसेस बनाना हो जिसमें हमें ये बोलना हो कि नाम की कोई चीज़ नहीं होती, तो हम यहाँ पर जो स्ट्रक्चर है वो यूज़ करेंगे there is no such thing as. Okay, there is no such thing as, जिसका मीनिंग होता है नाम की कोई चीज़ नहीं होती। मान लीजिए अगर आपको बोलना हो कि सफलता नाम की कोई चीज़ नहीं होती, ये सिर्फ एग्जाम्पल है, आप कोई भी चीज़ ले सकते हैं। तो आपको बोलना हो सफलता नाम की कोई चीज़ नहीं होती, तो आपका सेंटेंस बनेगा there is no such thing as success. या फिर अगर आपको बोलना हो कि अंधविश्वास नाम की कोई चीज़ नहीं होती, तो कैसे कि हिंदी आइडेंटिफिकेशन यहाँ पर दी हुई है, नाम की कोई चीज़ नहीं होती, तो यहाँ पर दिया हुआ है there is no such thing as. अब हमें यहाँ पर जो भी बोलना हो, अगर हम अंधविश्वास बोल रहे हैं तो हम सुपरस्टिशन बोलेंगे, अगर हम भूत बोल रहे हैं तो हम गोस्ट बोलेंगे। तो आप इसके बाद जिस भी चीज़ की बात कर रहे हैं एज के बाद आपको मेंशन कर देना है। जैसे कि there is no such thing as ghost, मतलब भूत नाम की कोई चीज़ नहीं होती। या फिर there is no such thing as honesty, ईमानदारी नाम की कोई चीज़ नहीं है। आप जब बोलना चाह रहे हो यार कोई ना ईमानदारी नाम की चीज़ ही नहीं बची है, तो आप यहाँ पर यूज़ कर सकते हैं there is no such thing as. Clear? तो ये तो स्ट्रक्चर हमें क्लियर हो गया। गाइस हमारा नेक्स्ट स्ट्रक्चर जो है वो है नथिंग टू डू विद। बहुत ही अच्छा और ज़्यादा यूज़ होने वाला स्ट्रक्चर है, जिसका मीनिंग होता है कोई लेना देना नहीं है। जैसे कि आप जब किसी से बात करते हैं और किसी से आप बोलना चाह रहे हैं कि यार मेरा उससे कोई लेना देना नहीं है, मेरा इस जॉब से कोई लेना देना नहीं है, मेरा उस बिजनेस से कोई लेना देना नहीं है, तो जब भी आपको ऐसे सेंटेंसेस बनाने हो जिसमें आपको ये बोलना हो कोई लेना देना नहीं है, तो आप वहाँ पर नथिंग टू डू विद का यूज़ करेंगे। अब नथिंग टू डू विद के पहले आपको जो स्ट्रक्चर फॉलो करना है वो करना है सब्जेक्ट एंड हैज़ और हैव।
कैसे कि सब्जेक्ट हैज हैव के बाद में आप यहाँ पर नथिंग टू डू विद लगाएंगे। अब देखिए यहाँ पर हैज दिया हुआ है, हैज लग जाएगा सिंगुलर, हैव लगेगा प्लूरल। मान लीजिए आपको बोलना हो कि मेरा इस बिजनेस से कोई लेना देना नहीं है, तो आपका सेंटेंस होगा I have nothing to do with this business. I have nothing to do with this business, मतलब मेरा इस बिजनेस से कोई लेना देना नहीं है। या फिर आपको बोलना हो कि मेरा उनसे कोई लेना देना नहीं है, तो आप बोलेंगे I have nothing to do with them, मतलब मेरा उनसे कोई लेना देना नहीं है, मेरा इस जॉब से कोई लेना देना नहीं है। तो आपका सेंटेंस होगा I have nothing to do with this job. अगर आप सिंगुलर सब्जेक्ट यूज कर रहे हैं तो यहाँ पर आप हैज का यूज करेंगे, जैसे she has nothing to do with this, मतलब उसका इससे कोई लेना देना नहीं है। सो आई होप गाइस आपको ये सिंपल सा स्ट्रक्चर समझ में आया होगा। गाइस हमारा नेक्स्ट स्ट्रक्चर दिया हुआ है वी वन एंड ऑब्जेक्ट, यहाँ पर हमें लेस्ट लगाना है। सेकेंड सेंटेंस हमें बनाना है शुड में। इसका मीनिंग होता है कहीं ऐसा ना हो। जनरली आपने ऐसे सेंटेंसेस भी सुने हैं और कहीं ना कहीं हम बनाते ही हैं, जैसे धीरे बोलो कहीं ऐसा ना हो कि कोई सुन ले, या फिर यहाँ बैठ जाओ कहीं ऐसा ना हो कि कोई और यहाँ बैठ जाए, या फिर जल्दी करो कहीं ऐसा ना हो कि आपकी बस छूट जाए। सो गाइस जब भी आपको बोलना हो कहीं ऐसा ना हो, आप उसके लिए V one object lest and second sentence should में बनाएंगे। जैसे कि धीरे बोलो कहीं ऐसा ना हो कि कोई सुन ले, तो आप बोलेंगे speak slowly lest someone should listen. आपको यहाँ पर वर्ब की फर्स्ट फॉर्म लगानी है। So speak slowly lest someone should listen. या फिर यहाँ बैठ जाओ कहीं ऐसा ना हो कि कोई और यहाँ बैठ जाए, तो यहाँ बैठ जाओ हम बोलेंगे sit here lest someone should sit here, sit here lest someone should sit here. या फिर जल्दी करो कहीं ऐसा ना हो कि तुम्हारी बस छूट जाए, तो सेंटेंस होगा hurry up lest you should miss your bus, hurry up lest you should miss your bus. So ये जो, अ, जो गाइस लेस्ट है इसका मीनिंग होता है कहीं ऐसा ना हो। ये कंजंक्शन का पार्ट है, मैंने इसमें लिया हुआ है, और इसके बाद आने वाला सेंटेंस जो है वो हमें शुड में बनाना है, शुड में ही बनेगा, ये इसका रूल है जो हमें फॉलो करना है। चलिए गाइस अब हम नेक्स्ट सेंटेंस देखते हैं, द मोर द मोर। इसका मीनिंग होता है जितना या फिर उतना। कैसे सेंटेंसेस बनेंगे देखिए, जितना आप पढ़ोगे उतना ही आप सीखोगे, या फिर जितना आप ध्यान दोगे उतना आपको समझ में आएगा। ओके, जितना वह practice करती है उतना ही वह सीखती है। तो जब आपके सेंटेंसेस में जितना और उतना आ रहा है, आपको वहां पर द मोर और द मोर का यूज करना है। जैसे कि मैंने अगर कहा मान लीजिए कि जितनी आप practice करते हो उतना ही आप बोलते हो, तो सेंटेंस होगा the more you practice the more you learn.
उतना ही आप सीखते हो, ऐसे भी हम बोल सकते हैं। So the more you practice the more you learn. Guys अगर आपके हिंदी के सेंटेंसेस भले ही फ्यूचर में आ रहे हो कि जितना आप practice करोगे उतना आप सीखोगे, जितना आप उसकी मदद करोगे उतना वही आपकी मदद करेगी, तो आप भले ही फ्यूचर में बना रहे हैं लेकिन इंग्लिश में आपके सेंटेंसेस प्रेजेंट सिंपल में आएंगे। जैसे मैंने कहा कि जितना आप ध्यान दोगे उतना आपको समझ आएगा, तो यहाँ दोनों सेंटेंस हमारे फ्यूचर में आ रहे हैं, बट हमें क्या करना है, प्रेजेंट में बनाना है। The more you pay attention the more you understand, the more you pay attention the more you understand, या फिर जितना आप इस काम को करोगे उतना ही आपको सफलता मिलेगी। The more you do this work the more you get success. तो आपको सिंपल प्रेजेंट सिंपल स्ट्रक्चर्स में द मोर द मोर का स्ट्रक्चर फॉलो करना है। गाइस हमारा नेक्स्ट स्ट्रक्चर है विलिंग टू, जिसका मीनिंग होता है इच्छा है। जब भी आपकी किसी काम को करने की इच्छा है तो आप वहाँ पर विलिंग टू का यूज़ करेंगे। जैसे मेरी पढ़ाने की इच्छा है, मेरी बोलने की इच्छा है, उसकी लिखने की इच्छा है, तो इच्छा है के लिए हमें विलिंग टू को यूज़ करना है और इसके साथ हमें इज एम आर लगाना है। मतलब आपका जो पूरा स्ट्रक्चर होगा वो बनेगा is am are willing to. आपको ये वाला स्ट्रक्चर को फॉलो करना है। इच्छा है बोलने के लिए। जैसे आपको बोलना हो मेरी पढ़ाने की इच्छा है या फिर मेरा पढ़ाने का मन है, दोनों तरह से आप बोल सकते हैं। तो आप बोलेंगे I am willing to teach, to के बाद में आप लगा देंगे वर्ब की फर्स्ट फॉर्म। या फिर मेरी वहाँ जाने की इच्छा है तो आप बोलेंगे I am willing to go there. मेरी लिखने की इच्छा है, I am willing to write. मेरे इस काम को करने की इच्छा है, I am willing to do this work. So जब भी किसी काम को हमारे करने की इच्छा है हम वहाँ पर विलिंग टू का यूज़ करेंगे। गाइस हमारा जो लास्ट स्ट्रक्चर दिया हुआ है वो यहाँ पर दिया हुआ है हैज हैव बीन टू। ओके, इसके बाद में आपको प्लेस लगानी है जिसकी हिंदी आइडेंटिफिकेशन हो आया हूँ। अब देखिए जब भी आप किसी जगह पर हो आए हैं, जाकर आ गए हैं, उस सिचुएशन में आप ये वाले स्ट्रक्चर को फॉलो कर सकते हैं। जैसे अगर मुझे बोलना हो कि मैं मुंबई हो आई हूँ या फिर मैं दिल्ली हो आई हूँ, कोई भी सेंटेंस या फिर कोई भी प्लेस जहाँ पर आप होकर आ गए हैं आपको वहाँ पर हैज़ के साथ बिन और टू का यूज़ करना है। जैसे कि मैं दिल्ली हो आई हूँ तो आपका सेंटेंस होगा I have been to Delhi, या फिर मैं पुणे हो आई हूँ तो आप बोलेंगे I have been to Pune, या फिर आपको बोलना हो मैं ऑस्ट्रेलिया हो आई हूँ तो आपका सेंटेंस होगा I have been to Australia. तो जब भी आप किसी जगह पर हो आए हैं, आप जाकर आ चुके हैं, आपने उस जगह को देख ली है, तो आप ये सिंपल सा स्ट्रक्चर फॉलो करेंगे। सो आई होप गाइज ये सारे स्ट्रक्चर्स आपको समझ में आए होंगे। अब आप इनमें से जो भी स्ट्रक्चर फॉलो करना चाहे वो करें और कमेंट करें। मैं आपके सारे कमेंट्स रीड करूंगी। अगर कोई इनकरेक्ट होता है तो मैं आपको वहां पर करेक्ट भी करूंगी। सो गाइस, वीडियो अगर पसंद आई है तो इसे लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि जब भी मैं ऐसी कोई वीडियो अपलोड करूं तो आपको नोटिफिकेशन मिलती रहे। तो गाइस मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye bye, take care.